हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से MJPRU DAILY NEWS में। LLB में एडमिशन ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके हैं। अब आप लोगों का सवाल होगा कि भाई LLB का exam pattern क्या है, syllabus क्या है LLB का, और उसके साथ ही बैक इम्प्रूवमेंट कैसे डाल सकते हैं और उसके साथ ग्रेस वगैरह का कितने मार्क्स हमें मिलते हैं। ठीक है, तो इन्हीं सब सवालों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं डीप से, और आपके LLB के syllabus से लेके exam pattern तक जितने भी आपके क्वेश्चन दिमाग में कभी ना कभी आने वाले हैं वो आज इस वीडियो में कवर हो जाएंगे पूरे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हम। देखो, LLB में आप थ्री ईयर वाले कोर्स में टोटल छः सेमेस्टर तक आप पढ़ने वाले हैं और इन छः सेमेस्टर में हर एक सेमेस्टर में आप पांच सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं। लास्ट वाला जो सिक्स सेमेस्टर है उसमें आप छः सब्जेक्ट पढ़ेंगे, यानी कि इस हिसाब से आपके जो टोटल सब्जेक्ट हो जाते हैं वो आप थर्टी वन सब्जेक्ट इसमें पढ़ने वाले हैं। अगर हम फर्स्ट सेमेस्टर को एग्जांपल लेके बात करें तो फर्स्ट सेमेस्टर में आपके पांच पेपर हैं और उन पांच पेपर में हर एक पेपर जो आपका सौ नंबर का है। इस हिसाब पे आपका जो टोटल बनता है वो पाँच सौ नंबर का बनता है। एक पेपर सौ नंबर का है, उसमें आपके नाइन्टी मार्क्स जो आएंगे वो थ्योरी से आएंगे और दस मार्क आपके असाइनमेंट प्रैक्टिकल से आते हैं। असाइनमेंट एक क्या होता है कि कॉलेज आपको एक टॉपिक देगा और उस टॉपिक पर आपको लिखना होता है। वो जो टॉपिक होता है वो बीस से पच्चीस पेज का आपको लिखना होता है, आप घर से लिख कर भी दे सकते हैं उसको। नाइन्टी मार्क्स के जो एग्ज़ाम होते हैं वो आपके कॉलेज में ही होंगे और उसमें नाइन्टी मार्क्स के जो एग्ज़ाम आएगा थ्योरी वाला, उसमें आपके पांच क्वेश्चन होते हैं अट्ठारह नंबर के, और हर एक क्वेश्चन को आपको कम से कम तीन पेज में लिखना होता है। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन तो आप सोच सकते हैं कि एक क्वेश्चन का आंसर आप कितने पेज में दे सकते हैं, तो कम से कम आप तीन पेज में लिखना ही लिखना है। अट्ठारह नंबर का एक क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन टोटल आएंगे आपको। ऑप्शन रहते हैं, दस क्वेश्चन आते हैं वैसे तो, लेकिन आपको उसमें से पाँच करने होते हैं। ऊपर नीचे ऑप्शन रहता है अथवा का। उसके बाद अगर हम बात करें आपके passing marks की, तो सौ में से आपको थर्टी सिक्स लाने होते हैं। यहाँ हम नाइन्टी प्लस टेन आपको बता रहे हैं। ठीक है, हर एक सब्जेक्ट में आपके थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स आने चाहिए और उसके साथ ही आपका जो टोटल होना चाहिए वो दो सौ पच्चीस से कम ना हो। ठीक है, अगर आपके किसी सब्जेक्ट में थर्टी सिक्स से कम आते हैं तो वो आपकी लगती है बैक। ठीक है, वैसे थर्टी सिक्स से अगर कम आते हैं, मान लीजिए पाँच नंबर तक आपके कम है, तो आपको पाँच नंबर तक की ग्रेस मिल जाती है। यानी कि मैक्सिमम जो ग्रेस मिलती है वो आपको पाँच नंबर तक की मिलती है और एक ही सब्जेक्ट में मिलेगी। किसी भी सब्जेक्ट में आपका नंबर कम हो, दो सब्जेक्ट में अगर नंबर कम हो जाते हैं, ऐसा नहीं कि बांट देंगे, वो एक ही में देंगे, दूसरे में आपकी बैक लग जाएगी।
बैक क्या होती है? बैक होता है कि थर्टी सिक्स से अगर कम आ रहे हैं नंबर तो आप उसको बैक बोलेंगे, और अगर आपके नंबर थर्टी सिक्स से ज़्यादा हैं लेकिन आपको लग रहा है कि आपके नंबर कम हैं, आपने जो लिखा है वो उससे ज़्यादा का लिखा हुआ है और आपके नंबर आ गए हैं थर्टी सिक्स आ गए हैं, फोर्टी सेवन आ गए हैं, तो आप इम्प्रूवमेंट डालेंगे अपने नंबर इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। बैक और इम्प्रूवमेंट दोनों की जो फ़ीस रहती है वो एक हज़ार पच्चीस रुपये रहती है। कॉलेज की जो फॉरवर्डिंग फ़ीस रहती है फॉर्म को कि आगे भेजना है यूनिवर्सिटी को, तो उसके लिए वो दो सौ तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा लेके चलते हैं। गवर्नमेंट का प्राइवेट का सबका अलग अलग मैटर है। तो ये थी आपकी exam pattern की बात। अब अब आप फर्स्ट से सेकंड सेमेस्टर में जाएंगे तो कोई एडमिशन प्रोसेस नहीं होती है, जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा ऑटोमेटिकली ही आप सेकंड सेमेस्टर में पहुंच जाएंगे। लेकिन जब आप थर्ड सेमेस्टर में जाएंगे तो वहाँ पर आपका एडमिशन होता है, क्योंकि आप सेकंड ईयर में जा रहे हैं। और एडमिशन के जो रूल हैं थर्ड सेमेस्टर में जाने के वो ये हैं कि आपको फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के कम से कम आठ सब्जेक्ट मिला के तीन सौ साठ नंबर लाने हैं, ठीक है। यानी कि आप एक साल में केवल दो ही बैक कैरी कर सकते हैं, उससे ज़्यादा बैक अगर आप आती हैं तो आपके ईयर बैक मानी जाएगी वो, ठीक है। और आपको ये जो सेमेस्टर है फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर वो दोबारा देने होते हैं, यानी कि ईयर रिपीट करना होगा। अगर आप दो सौ पच्चीस नंबर से कम नंबर लाते हैं तब तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, अगले सेमेस्टर में आप पहुंच ही जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत है। लेकिन आपके एक सेमेस्टर और दो सेमेस्टर मिला के जब आप तीसरे सेमेस्टर में जा रहे हों या तीन सेमेस्टर और चार सेमेस्टर मिला के आप पाँचवें सेमेस्टर में जा रहे हों, तब आपके लिए दिक्कत आती है, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना होगा कि फ़र्स्ट वाले में जैसे हमने बताया कि इस वाले फेज़ में अगर थर्ड सेमेस्टर में आप जा रहे हैं तो थर्ड सेमेस्टर में जाने के लिए आपको फर्स्ट और सेकंड में कम से कम आठ सब्जेक्ट में तीन सौ साठ नंबर लाने हैं, ठीक है। अब अगर फिफ्थ सेमेस्टर में जा रहे हैं तो फिफ्थ सेमेस्टर में जाने का रूल ये होता है कि फिफ्थ सेमेस्टर में जाने के लिए आपको फर्स्ट और सेकंड क्लियर पास करने हैं, ठीक है। और उसके बाद थर्ड और फोर्थ में वही रूल है कि थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर के आठ सब्जेक्ट मिला के आपको तीन सौ साठ नंबर होने चाहिए। syllabus की अगर हम बात करें तो syllabus वैसे हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल रखा है, नीचे हमने लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिटेल में syllabus हमने वहाँ दिया हुआ है, लेकिन फिर भी आप ये शॉर्ट syllabus है, डिटेल में syllabus हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी दे रखा है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो llb के फर्स्ट सेमेस्टर में आप पांच सब्जेक्ट पढ़ेंगे, constitutional law, law of contract, family law में आप हिंदू लॉ पढ़ने वाले हैं, लॉ ऑफ क्राइम यानी आईपीसी, और law of tort, motor vehicle act ठीक है, और कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आप ये पढ़ने वाले हैं। टोटल आप पाँच सब्जेक्ट इसमें पढ़ेंगे। ऐसे सेकंड सेमेस्टर में पाँच हैं आपके, थर्ड में भी पाँच हैं, फोर्थ में भी आपके पास पाँच सब्जेक्ट हैं, फिफ्थ में आपके पास पाँच सब्जेक्ट हैं और सिक्स सेमेस्टर में जाके आपके पास छः सब्जेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये है कुछ चीज़ें। और बाकी अगर हम थोड़ा आपको बताएं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए आपको, नोट्स वगैरह चाहिए और कुछ भी स्टडी मटेरियल आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर हमेशा पड़े ही रहते हैं, हमेशा नए फ्रेश मटेरियल हम डालते रहते हैं। ठीक है, ऐसी ही और जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। चलिए फिर मिलते हैं।